चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें ताकि आपको नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। जय संतोषी मां। दोस्तों, आपका स्वागत है। आइए जानते हैं आज आपकी राशियों का हाल और आपका दिन कैसा रहेगा। शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। 2 अक्टूबर 2024 दिन बुधवार, आश्विन मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि रात बारह बजकर उन्नीस मिनट तक रहेगी, जिसके बाद शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि प्रारंभ होगी। उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र दोपहर बारह बजकर तेईस मिनट तक रहेगा, उसके बाद हस्त नक्षत्र प्रारंभ होगा। आज का राहु काल यानी दिन का सबसे अशुभ समय दोपहर बारह बजकर सोलह मिनट से एक बजकर चालीस मिनट तक रहेगा। आज का शुभ मुहूर्त यानी दिन का सबसे शुभ समय उपलब्ध नहीं है। आज चंद्रमा कन्या राशि में संचार करेगा और सूर्य भी कन्या राशि में स्थित रहेगा। 2 अक्टूबर 2024 दिन बुधवार। आज धन को सावधानी से खर्च करें क्योंकि सितारे संकेत दे रहे हैं कि आप अनजाने में अधिक खर्च कर सकते हैं। अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो आज आपके हाथ से बड़ी रकम निकल सकती है। विवादों और टकराव से दूर रहना ही बेहतर होगा। स्वास्थ्य की दृष्टि से कोई परेशानी नहीं होगी और आप बाहर घूमने का आनंद ले सकेंगे। परिवार, खासकर बच्चों के साथ खाली समय का भरपूर आनंद लें। जुआ या सट्टेबाजी से बचने पर आप अपनी आर्थिक स्थिति को संतुलित बनाए रख सकते हैं। अपने विचारों को साफ रखें और सही निर्णय लें। अपने अनुभवों को दूसरों के साथ साझा करें। आज आपके जीवन में दादा या दादाजी जैसे किसी व्यक्ति की भूमिका महत्वपूर्ण हो सकती है। यह दिन सामाजिक जिम्मेदारियों को निभाने का है। अतीत के कुछ कड़वे मीठे अनुभव आपको भविष्य में दृढ़ निर्णय लेने में मदद करेंगे। आज की घटनाएं आपको अतीत की यादें ताजा कर सकती हैं। सोना हमेशा सहायक साबित होता है और जीवन हमें हमेशा दूसरा मौका जरूर देता है। जिसे कल कहते हैं उसे लेकर चिंता करने की बजाय रचनात्मक गतिविधियों में कुछ समय बिताना आपको सुकून देगा। अगर इस समय कोई नया अवसर मिले तो उसे तुरंत अपनाने की कोशिश करें, इसका आपको लाभ ही होगा। सामाजिक गतिविधियों में निस्वार्थ योगदान आपकी आत्मा को शांति प्रदान करेगा। अपनी भावनाओं को सही तरीके से व्यक्त न करने से गलतफहमी की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, इसलिए भावनाओं को स्पष्ट रूप से प्रकट करना जरूरी है। अधिकतर लोग आपके दृष्टिकोण को समझने की कोशिश करेंगे और पैसों से जुड़ा नुकसान दूर करने का अवसर भी मिलेगा। हालांकि पुराने बुरे अनुभवों के कारण मन में डर बढ़ सकता है। एक बड़ा अवसर प्राप्त होगा जिससे जीवन में कई बदलाव आएंगे। काम से संबंधित उपाय कुछ समय के लिए फायदेमंद साबित होंगे और जब तक ये उपाय आपके पक्ष में काम कर रहे हैं आपको उनका लाभ उठाना चाहिए। जब तक समय आपके पक्ष में है अधिक से अधिक फायदा उठाने की कोशिश करें। रिलेशनशिप में अचानक कोई बड़ा बदलाव आवश्यक हो सकता है।
बदन दर्द और जोड़ों का दर्द भी बढ़ सकता है। साथ ही आप भावनात्मक रूप से अधिक संवेदनशील हो सकते हैं। आय के मामले सामान्य रहेंगे और शाम को छोड़कर बाकी दिन में काम की गति बनी रहेगी। नए व्यापार की शुरुआत हो सकती है, लेकिन नौकरी में छात्रों को संसाधनों की कमी का सामना करना पड़ सकता है। इस राशि के जातकों को आज गलत तरीके से पैसा कमाने से बचना होगा, यानी किसी का दिल दुखाकर धन अर्जित करने से दूर रहे। आज किसी सरकारी काम के पूरा हो जाने से आप अधिक खुश और सफल महसूस करेंगे। परिवार में शांति कर्म का आयोजन भी हो सकता है, जिससे माहौल सकारात्मक रहेगा। पुराने मित्रों से मुलाकात होगी, जिससे पुरानी यादें ताजा होंगी और आपको कोई महत्वपूर्ण सूचना भी प्राप्त हो सकती है। संतान के अच्छे कार्यों को देखकर मन में प्रसन्नता रहेगी और जीवन साथी के साथ संबंध अच्छे बने रहेंगे। शाम को आप अपने भाई के साथ कुछ महत्वपूर्ण बातों पर चर्चा कर सकते हैं, जो आपके लिए लाभदायक साबित होगी। सावधानी बरतें और दूसरों की समस्याओं में उलझकर अपने कामों के साथ कोई समझौता न करें। यदि सफलता पाने के लिए थोड़ा स्वार्थी होना पड़े तो उसे गलत न समझें। अपने ऊपर अतिरिक्त कार्यभार लेने से बचें और इस समय बच्चों का उचित मार्गदर्शन करना भी जरूरी है। अब बात करते हैं लव लाइफ की। पति पत्नी का एक दूसरे के प्रति सहयोगात्मक व्यवहार घर के माहौल को खुशनुमा बनाए रखेगा। हालांकि प्रेम प्रसंगों में कुछ निराशा हो सकती है और हाल के तनाव का असर आपके रिश्ते पर दिखाई दे रहा है। यह संभव है कि इसका प्रभाव बाहर भी दिखाई देने लगे। आपने सभी प्रयास किए, लेकिन अब स्थिति आपके नियंत्रण से बाहर होती जा रही है और महत्वपूर्ण टकराव की संभावना भी बढ़ गई है। हालांकि यह तनाव को कम करने में मददगार साबित हो सकता है, जिसने आपकी बातचीत और संदेशों के आदान प्रदान को प्रभावित किया है। खुली बातचीत के कारण आप एक निर्णायक मोड़ पर पहुंच सकती हैं, जो आपके रिश्ते की प्रगति के बारे में कुछ महत्वपूर्ण निर्णय लेने में सहायक होगी। परिवार के साथ मेलजोल बनाए रखना भी आवश्यक है। साथ मिलकर भोजन करना आपको स्वर्ग जैसा अनुभव कराएगा। अगर प्रेम संबंधों में दूरी है तो आज मतभेदों को सुलझाने का बेहतरीन समय है। मुस्कुराकर प्यार के कुछ शब्द आपकी हर परेशानी को दूर कर देंगे। आपके सहयोगी या पड़ोसी आपकी हर संभव मदद करेंगे। आप अपने अतीत के खट्टे मीठे अनुभवों को याद करके उनसे कुछ सीखेंगे, जिससे आपका भविष्य और मजबूत बनेगा। प्रेम के बंधन में बंधने के लिए अब यह समय उपयुक्त है।
करियर में अपनी मेहनत और कौशल के साथ चुनौतियों का सामना करने का यह एक बेहतरीन समय है। आज बैंकिंग या ईश्वर से जुड़े कार्यों में सावधानी बरतने की आवश्यकता है। पिता या शिक्षक के लिए यह समय संकट भरा हो सकता है, इसलिए इनका ध्यान रखना जरूरी है। आज आप जीवन में आराम और सुरक्षा का अनुभव करेंगे। नए विचार आपके करियर को एक नया मोड़ दे सकते हैं और आपके कौशल और उपलब्धियों के बारे में आपके उच्च अधिकारी भी अच्छी तरह जानते हैं। स्पष्ट दृष्टिकोण विकसित करें। एक लंबी अवधि की योजना हमेशा आपको शांत बनाए रखेगी और सही दिशा दिखाएगी। वित्तीय मामलों की बात करें तो आज आप एक बुद्धिमान निर्णय लेंगे और सलाह आपको उचित मार्गदर्शन करेगी, इसलिए आज छोटे लाभ से संतुष्ट रहें। शेयर बाजार में निवेश करने वालों को आज बड़े शेयरों से बचने की सलाह दी जाती है। अपने भीतर की आवाज सुनें और अपने अंतर्ज्ञान पर भरोसा करें। व्यवसाय में आपकी योग्यता और प्रतिभा के बल पर आप कुछ नई उपलब्धियां हासिल करेंगे, लेकिन स्टाफ के साथ तालमेल बनाने में कुछ चुनौतियां आ सकती हैं। वर्तमान में आय के स्रोत कम रह सकते हैं, लेकिन इन गतिविधियों का सकारात्मक परिणाम निकट भविष्य में जल्दी ही देखने को मिलेगा। नौकरी को लेकर आप कोई महत्वपूर्ण कदम उठा सकते हैं और आपके बॉस आपके कार्यों से खुश रहेंगे। किसी नई नौकरी मिलने की संभावना भी बन रही है। परिवार में कोई सदस्य नौकरी के लिए घर से दूर जा सकता है, इसलिए आपको अपने कामों को लेकर योजना बनाकर चलना होगा। आपका कोई सरकारी काम जो अटका हुआ था वह भी पूरा हो सकता है। इसके अलावा आपको अपने मित्र के लिए कुछ पैसे का इंतजाम करना पड़ सकता है। यदि आप सरकारी योजनाओं में निवेश करेंगे तो यह भविष्य में आपके लिए बेहतर लाभ लेकर आएगा। अब बात करते हैं सेहत की। इस बात का ध्यान रखें कि आप क्या खा रहे हैं, क्योंकि आज पेट और पाचन तंत्र से जुड़ी समस्याएं सामने आ सकती हैं। पिछले कुछ समय से आपको यह समझ में आ गया है कि अपनी डाइट में कई बदलाव करने की आवश्यकता है और आज आपको इसके अच्छे परिणाम भी देखने को मिलेंगे। इससे आपका मानसिक तनाव कम हो जाएगा, जो वास्तव में किसी बाहरी कारण से नहीं था जैसा आप सोचते थे, बल्कि आपकी जीवन शैली के कारण था। आज का दिन आपकी राशि के लिए कई नए अवसर लेकर आ रहा है, विशेषकर आर्थिक और व्यावसायिक क्षेत्रों में। यदि आप भविष्य में सुरक्षा चाहते हैं तो आज इंश्योरेंस से जुड़े किसी भी फैसले को लेना आपके लिए शुभ रहेगा। इसी प्रकार मॉर्टगेज पर विचार करने वाले जातकों के लिए आज का दिन सही निर्णय लेने का संकेत दे रहा है। यदि आप किसी कानूनी मामले में उलझे हैं तो आज वकील से परामर्श लेना आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। इस समय आपके सामने निवेश के नए अवसर भी आ सकते हैं, इसलिए किसी अच्छे विकल्प पर विचार करना फायदेमंद रहेगा।
वहीं क्रेडिट कार्ड का समझदारी से उपयोग करने से आज आपको आर्थिक लाभ मिल सकता है। यदि आप लोन लेने की योजना बना रहे हैं तो आज आपकी राशि इस मामले में सफलता की ओर इशारा कर रही है। रियल एस्टेट में निवेश के लिए आज का दिन विशेष रूप से शुभ है, क्योंकि इस समय संपत्ति से जुड़े फैसले फायदेमंद साबित हो सकते हैं। अगर आप क्रिप्टोकरेंसी में निवेश करने की सोच रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए शुभ संकेत दे रहा है, लेकिन सतर्कता बरतना आवश्यक है। आपकी राशि के अनुसार ऑनलाइन शिक्षा से जुड़े किसी कोर्स में दाखिला लेना आज आपके भविष्य के लिए उत्तम रहेगा। इसके अलावा यदि आप वेब होस्टिंग से जुड़े किसी बिजनेस को शुरू करने की योजना बना रहे हैं तो आज का दिन इस दिशा में कदम बढ़ाने के लिए अनुकूल है। स्टॉक मार्केट में निवेश के इच्छुक लोगों के लिए आज का दिन भी अच्छा साबित हो सकता है, जहां आपको अच्छे लाभ की संभावनाएं नजर आ रही हैं। ट्रेडिंग प्लेटफॉर्मों पर नए सौदे करने का यह समय शुभ रहेगा, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति ठीक मजबूत हो सकती है। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाने के नए अवसर तलाश रहे हैं तो आज का दिन इन अवसरों को खोजने और उन पर काम करने के लिए उत्तम है। बिजनेस सॉफ्टवेयर का उपयोग आज शुरू करना आपके व्यवसाय को नई ऊंचाइयों पर ले जाने में मदद करेगा। जो लोग एसईओ सेवाओं से जुड़े हैं उनके लिए भी यह समय लाभदायक हो सकता है। उनके लिए आज का दिन इन सेवाओं का पूरा लाभ उठाने के लिए शुभ रहेगा। तकनीक के क्षेत्र में रुचि रखने वाले जातकों के लिए आज टेक रिव्यूज से जुड़े वीडियो बनाना बेहद लाभकारी साबित हो सकता है। यदि आप लग्जरी कारों में रुचि रखते हैं तो आज का दिन इस पर शोध करने और जानकारी जुटाने के लिए उत्तम रहेगा। स्वास्थ्य और फिटनेस उत्पादों का उपयोग आज शुरू करना आपके स्वास्थ्य के लिए लाभकारी सिद्ध हो सकता है। साथ ही अगर आप यात्रा से जुड़े हैं तो आज यात्रा की योजना बनाना भी फायदेमंद हो सकता है। तो आज यात्रा सेवाओं का उपयोग करना मानसिक शांति और संतोष प्रदान करेगा। अंत में गैजेट्स और इलेक्ट्रॉनिक्स से जुड़ी नई जानकारी हासिल करने के लिए आज का दिन सबसे उपयुक्त है, जो भविष्य में आपको लाभ पहुंचा सकता है। आज का उपाय भगवान गणेश का पूजन करना अत्यंत शुभ माना जाता है। उन्हें दूर्वा, घास और लड्डू अर्पित करें, इससे आपके सभी कार्य निर्विघ्न पूरे होंगे। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ें। आपका दिन शुभ हो।